अमरनाथ यात्रियों पर हमला। दोस्तों, बड़े दुख के साथ बताना पड़ रहा है कि सिक्योरिटी एजेंसियों ने अमरनाथ यात्रा के आतंकी निशाने पर होने की बात कही थी और काफी दिनों से अलर्ट जारी किया हुआ था। कल रात आठ बजकर बीस मिनट पर अमरनाथ यात्रियों पर आतंकी हमला हो गया। पहले आतंकियों ने anantnag के बंटिगू एरिया में पुलिस पार्टी पर हमला किया, बाद में अमरनाथ यात्रियों से भरी एक बस पर फायरिंग की। 25 आतंकियों ने anantnag में अमरनाथ यात्रियों से भरी बस पर फायरिंग की। एक आतंकी ने बस में घुसने की कोशिश भी की, लेकिन हेल्पर के धक्के से वे कामयाब नहीं हो पाया। बस ड्राइवर सात लोगों की जान नहीं बचा पाया, लेकिन छियालीस अन्य यात्रियों को सेफ जगह ले जाकर जान बचाकर अपनी सूझबूझ का परिचय दिया। इस पर ड्राइवर की बहादुरी पर बहादुरी अवार्ड दिया जाएगा। सभी लोगों का पार्थिव शरीर एयरफोर्स के स्पेशल प्लेन से सूरत ले जाया गया। घटना के बाद एनएसए अजीत डोभाल ने पीएमओ पहुंचकर एक हाई लेवल की मीटिंग की। इस मीटिंग में सरकार की तरफ से फैसला किया गया है कि अमरनाथ यात्रा जारी रहेगी। राजनाथ सिंह, सीएम व गवर्नर ने जख्मी लोगों की मदद का भरोसा दिलाया है। anantnag में अमरनाथ यात्रियों पर हमले के बाद महबूबा मुफ्ती ने अस्पताल में घायलों से मुलाकात की। वह हमले में मारे गए लोगों को cm mehbooba mufti और गवर्नर एन एन वोहरा ने श्रीनगर एयरपोर्ट पर श्रद्धांजलि दी। सरकार के पुख्ता इंतजामों के बावजूद बुरहान वानी की बरसी जो कि 8 जुलाई को है, उससे पहले ही कश्मीरी रेंज के आईजी मुनीर खान ने सेना और सीआरपीएफ की चिट्ठी लिखी थी कि आतंकी सौ से डेढ़ सौ यात्रियों को मारने की साजिश रच रहे हैं। जब महबूबा ने अस्पताल में घायलों से मुलाकात के दौरान हाथ जोड़कर हमले पर अफसोस जताते हुए कहा कि आप लोग गुजरात से आए हैं हमारे यहाँ यात्रा करने के लिए और हम लोगों ने क्या किया आपके साथ। इस पर अमरनाथ यात्रियों की तरफ से जो जवाब आया उस पर महबूबा मुफ्ती का शर्म से सिर झुक गया। महबूबा के मीडिया के बयान से सभी कश्मीरियों के सिर शर्म से झुके हैं। लोग इतने मुश्किलात के बावजूद इतनी दूर से यहाँ यात्रा करने आते हैं। कश्मीरियों के पास जो हमले की निंदा के लिए शब्द भी नहीं है। जम्मू कश्मीर सरकार ने अमरनाथ यात्रा के लिए पुख्ता इंतजाम का दावा किया था। कहा गया था कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल और जम्मू कश्मीर पुलिस के जवान यात्रा में उनके साथ चल रहे हैं। अमरनाथ यात्रा की सिक्योरिटी में चालीस हजार जवान व बुरहान वानी की बरसी को देखते हुए इक्कीस हजार जवान एक्स्ट्रा लगाए गए थे। इस साल सैटेलाइट्स व ड्रोन कैमरों के जरिए भी अमरनाथ यात्रा की निगरानी की जा रही थी। इतनी टाइट सिक्योरिटी के बावजूद कश्मीर के आईजी मुनीर खान के मुताबिक हमले के पीछे लश्कर तैयबा का हाथ है और मास्टरमाइंड लश्कर का पाकिस्तानी इस्माइल है। केंद्रीय मंत्री वेंकैया नायडू के मुताबिक हमले के दोषियों को बख्शने का सवाल ही नहीं है। anantnag में सोमवार की रात हमले के दौरान पांच महिलाओं समेत सात यात्रियों के मारे जाने की खबर है और करीब करीब पच्चीस यात्री जख्मी हालत में है।
हमले के शिकार तीन यात्री गुजरात, दो दमन और सात महाराष्ट्र से थे। बताया जा रहा है कि ये लोग यात्रा करके वापस लौट रहे थे। एमएजे के हेलीकॉप्टर के जरिए मारे गए लोगों की बॉडी को एयरलिफ्ट किया गया। जम्मू में इंटरनेट सर्विस बंद की गई है। केवल बीएसएनएल की ब्रॉडबैंड सर्विस लिमिटेड स्पीड के साथ काम कर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर कहा, जम्मू कश्मीर में शांतिप्रिय अमरनाथ यात्रियों पर कायराना हमले से दुखद हुआ। हर किसी को इस हमले की कड़ी से कड़ी निंदा करनी चाहिए। मेरी संवेदनाएं हमले में मारे गए लोगों के परिजनों से हैं। मेरी प्रार्थनाएं घायलों के साथ है। भारत इस तरह के कायराना हमलों के आगे नहीं झुकेगा। उधर वेंकैया नायडू ने भी कहा है कि anantnag हमले के दोषियों को छोड़ने का सवाल ही नहीं। सुनने में आया है कि अमरनाथ यात्रियों को ले जाने वाली बस ने इन्फॉर्म नहीं किया, उनके साथ सिक्योरिटी नहीं थी, जो ऐसा नहीं करना चाहिए। ऐसे में सावधानी रखनी चाहिए। अमरनाथ यात्रा में आने जाने वाली गाड़ियों को सिक्योरिटी की वजह से रात में नहीं चलने दिया जाता। सभी बसों को शाम 7 बजे बेस कैंप पर पहुंचना होता है, लेकिन निशाना बनी बस तय वक्त तक बेस कैंप पर नहीं पहुंची। इस आतंकवादी घटना से जम्मू कश्मीर के लोगों को बहुत नुकसान होगा, क्योंकि उनकी रोजी रोटी का एक बड़ा हिस्सा अमरनाथ यात्रा से आता है। इसी प्रकार 2000 में अमरनाथ यात्रियों को पहलगांव में निशाना बनाया था, जिसमें 17 यात्रियों समेत 27 लोगों की मौत हुई थी तथा 36 लोग घायल भी हुए थे। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक श्रीनगर से तिरसठ किलोमीटर आगे एक टर्न पर मुड़ते ही बस पर फायरिंग होने लगी, जिससे जिससे कि लोगों को समझ में आया गया कि ये एक आतंकवादी हमला है और वो लगातार गोलियां चला रहे थे। करीब करीब फायरिंग के बीच तेज रफ्तार में बस दौड़ते हुए पाँच किलोमीटर दूर जाने पर आर्मी वाले मिले, जिससे कि वे घटनास्थल पर आए, लेकिन तब तक आतंकवादी वहां से भाग चुके थे। अमरनाथ यात्रियों पर हमला करने वाले आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा दक्षिण एशिया के सबसे बड़े इस्लामी आतंकवादी संगठनों में से एक है। लश्कर ए तैयबा का मतलब है अच्छाई की सेना। हाफिज मोहम्मद सईद ने इसकी स्थापना अफगानिस्तान के कुनार प्रांत में उन्नीस सौ सत्तासी में की थी। हाफिज सईद के अलावा इस संगठन को शुरू करने में अब्दुल्ला आजम और जफर इकबाल नामक दो व्यक्ति शामिल थे। इस संगठन द्वारा भारत के विरुद्ध कई बड़े हमले हुए हैं। यह संगठन गुट चैरिटी, कारोबार, हवाला, जानवरों की खाल वसूली और सरकार से मिले पैसों की बदौलत ऐसी घटनाओं को अंजाम देते हैं। अगर अमरनाथ यात्रा में जिस बस पर हमला किया गया वो टायर पंक्चर नहीं होती तो शायद सात यात्रियों की जान बच सकती थी। अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो आतंकी हमले का यात्रियों के हौसले पर कोई असर नहीं है। मंगलवार को भी यात्रियों ने दर्शन किए हैं। सिक्योरिटी एजेंसी अब सिक्योरिटी रिव्यू कर रही है और नए सिरे से इंतजाम किए गए हैं। प्राप्त जानकारी के मुताबिक जिस बस पर हमला हुआ वो शाम पाँच बजे साठ यात्रियों को लेकर श्रीनगर के लिए रवाना हुई।
इसे 100 किलोमीटर की दूरी तय करके 7 बजे जम्मू बेस कैंप पहुंचना था, लेकिन जम्मू से करीब 50 किलोमीटर पहले ही बस का टायर पंक्चर हो गया और ये काफिले से पिछड़ गई। ड्राइवर ने बस रोककर टायर बदलने की कोशिश की। करीब एक घंटा लग गया और 7 बज गए। 7 बजे के बाद नेशनल हाईवे पर सफर खतरनाक हो जाता है। बताया जाता है कि बस पर दो आतंकी गुटों ने हमला किया जो कि बाइक से घटनास्थल पर पहुंचे थे। जम्मू कश्मीर सरकार ने केंद्र को जो रिपोर्ट भेजी है उसके मुताबिक बस पर दो बार हमला हुआ। ये अलग अलग गुटों ने किया है। संगम पर बस का टायर पंक्चर हुआ। ये एक घंटे लेट हुई। आतंकियों ने मौके का फायदा उठाया और कनबाल इलाके में हमला कर दिया। ड्राइवर ने बस को तेज रफ्तार से दौड़ाया। आतंकियों ने फिर फायरिंग की। इसके बाद बस करीब दो किलोमीटर आगे जाकर एक पुलिस स्टेशन पर रुकी। अमरनाथ यात्रियों का नया जत्था मंगलवार को अगले पड़ाव के लिए रवाना हो गया। इनमें तीन हजार दो सौ नवासी लोग हैं। इनमें दो हजार दो सौ तिरासी पुरुष, सात सौ छप्पन महिलाएं व दो सौ पचास साधु व साध्वी है। ये लोग सीआरपीएफ की निगरानी में अड़सठ बसों के जरिए जम्मू से बालटाल और पहलगांव के लिए रवाना हुए। जम्मू के डिविजनल कमिश्नर मनदीप भंडारी ने कहा कि हमने यात्रियों की हिफाजत के लिए सख्त सिक्योरिटी प्रोवाइड कराई है। अमरनाथ गुफा के लिए यात्री भजन कीर्तन करते हुए बसों से या रेल से या फिर हवाई जहाज से जाते हैं। कड़ी सुरक्षा इंतजामों बावजूद और बार बार मौसम खराब होने के कारण इस बार यात्रा में थोड़ा असर पड़ा है, लेकिन फिर भी बाबा बर्फानी के भक्तों का जोश अभी तक कम नहीं हुआ है। चंदनवाड़ी, पीसू टॉप, शेषनाग व पंचतरणी होते हुए बयालीस की मीटर जो कि दो दिन की यात्रा करते हुए पवित्र गुफा तक पहुंचते हैं। पहलगांव से जब यात्रा शुरू करते हैं तो अगले दिन उसको पवित्र गुफा के दर्शन हो जाते हैं। जबकि बालटाल का छोटा रास्ता है, उस रास्ते से जो यात्रा शुरू करते हैं उनको पवित्र गुफा के दर्शन उसी दिन हो जाते हैं। बालटाल से लोग ज्यादा जाने की कोशिश करते हैं क्योंकि यह रास्ता छोटा पड़ता है। यात्री यहाँ पर लगनरों में रुकते हैं, जबकि काफी संख्या में लोग होटलों में भी रुकते हैं।
मौसम में लगातार बारिश हो रही है और मौसम विभाग भी अगले दो दिनों तक बारिश होने की बात कह रहा है, लेकिन फिर भी बाबा के भक्तों को इसका कोई असर नहीं पड़ा है। बाबा अमरनाथ की पवित्र गुफा की तरफ जाने के लिए दो रास्ते हैं। पहला anantnag और गांदरबल से, यानी कि पहला गांव और बालटाल के रास्ते बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए जाते हैं।